जनौप आठा गुणना जाए है या आठा गुणने की वश्वीर और इसके अंदर बस पानी आपको हास डालना पड़ेगा मैन्मली डालना पड़ेगा बाधी यह आठा अपने आप गुंदेगी है अब यह 25 किलो आठा इसके अंदर डाल रहे हैं यह यह 10 किलो डाल चुक है यह दूसरा दस किलो का पैकेट है तो यह देखो भाई 20 किलो आटा डाल दिया सूखा आटा और इसके अंदर आप मैनुवली पानी डाला जाएगा अंदाजे से कि कितना पानी डालना है और जब यह आटा पूरा गुंद जाएगा उसके बाद यह आटोमेटिक मशीन के अंदर रखा जाएगा जिसमें अपने आप रोटी का शेप नेलेगी पेड़े बनाएगी फिर रोटी का शेप नेलेगी और फिर रोटी को सेखके सीधा भार निकालेगी अभी आप देख सकत च dwट तो यह देखो जी आटा पूरा गून चुगा है और आब इस आड़े को ढला जाएगा उस मशीन के अंदर तो यह देखो जी इहाँ पर आप अटा डाला जा रहा है यहां पाटा यह बुन जो हगा जो भी आपके सामने गुंद दो और यह देखो जी यहां पर जैसे पताया कि आटमेटिक मशीन देख रहे हैं आपकी यह इसको एक रोटी की शेट के लिए पेडे में कट किया जा रहा रहा देखें तो हर एक पेड़ा जो है वो एक वो एक पेड़ा है और यह सुखा आठा जो की दूरा लागाया जाता है तो यह इसके अंदर देखें तो यह आराम से आ रहा है और यहां पर रोटी बेल के सीधा बाहर दिखा तो यह अंदर बेलने के बाद सीधा आगे चल रहा है जा पर अब यह ग्यास के अंदर जा रहा है और एक्टम स्लो चलेगा एक वार राउंड ने लगेगा का वंसेकं तीन चार राउंड है दो तीन राउंड है आप देख सकते हो उसके अंदर रोटी को शेक लगता है और शेक लगने के बाद सीधा एंड में आके वो निकल जाएगी जब पूरी डान हो जाएगी अब दिखाते हैं को कहा पर निकलेगा परशादा यह देखो जी गरमा गरम रेडी हो चुकी हैं और अब इसको लंगर और में लेकर जाया जाएगा शाल इसे घी लगाएगा तेक फने फूल फूल निकलरे और चलते हैं और आको दिखाते हैं कि एब लंगर ओल और दिखाता हू वो सब्सक्रत जहां पर अभी भी यह मशीन होने के बावचूद रोट क diapersзд accidental इंडा जाती है और देख सकते हो किपने के लिए लोग या पर यहाँ पर आते हैं अपनी मर्जी आते हैं सेवہ करते हैं और अगर आप भी आना चाते हो तो आप भी देखो जी पहले सब से पहले नाल प्रोशी चारी आ रही है को ऩर यह करता हूं कभी आप गुर्दवारे आए लंगर चकने के लिए तो उतना ही लंगर लीजिए अपनी प्लेट में जितना कि आप पूरा खा सकें वेस्ट ना करें क्योंकि वेस्ट करेंगे तो आप ये समझ लो कि किसी और के हिस्से का आप डस्विन में फैकरें तो इससे बेटर है कि आप उतना ही जितना आप पूरा खा सको लंगर वेस्ट नहीं होना जिए बस तो ये चीज़ का ध्यान रखना ये एक रिक्वेस्ट है और कभी भी गुर्दवारे आए तो कोशिश करना खुद सेवा करने की अंदर क्योंकि सेवा करके जो आनंद मिलता है लोगों को जो फीट करने में आ है जिनको नीचे बैटने में तकलीव होती है आप देख सकते हो परशादा दे रहे हैं आप परशादा दे रहे तो ऐसे पूरा का पूरा ये प्रोसेस है जो दिन भर चलता है और ताजा लंगर बनता है कोई भी चीज बासी नहीं परोसी जाती हर एक चीज ताजा बनाई ज